नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और एक बार फिर से स्वागत है आपका Baba Ji Homes में। दोस्तों आज मैं आपको sunny enclave sector एक सौ पच्चीस में एक दस मरले का ढाई सौ गज का घर दिखाने के लिए आया हूं। और मेरे पीछे आपने हमारे आज के घर की फ्रंट एलिवेशन को देख ही लिया होगा, जिसको पूरी तरह से टाइल्स के साथ कवर किया गया है। तीन अलग अलग कलर की टाइल्स का इस्तेमाल किया गया है इसकी एलिवेशन को डिज़ाइन करने के लिए। दोस्तों घर हमारा ढाई सौ गज का है, तीस बाय पचहत्तर इस घर की डायमेंशन है। Full double storey six B H K house है। पहली बार मैं आपको कोई छः बेडरूम वाला घर दिखाने के लिए आया हूँ आज आपके लिए। और हमारे घर की लोकेशन है New Sunny Enclave, जलवायु टावर के बिल्कुल नज़दीकी वाली लोकेशन है। आप में से ज़्यादातर लोग हमारे sunny enclave के बारे में जानते होंगे, जिनको पता होगा कि जलवायु टावर्स किस तरफ हैं। गोपाल स्वीट से जलवायु टावर से आते हुए हमारा ये घर उस लोकेशन से पहले आ जाएगा। दोस्तों एक बार फिर से मैं आपको इस घर की फ्रंट एलिवेशन और इसके आसपास का एरिया दिखा देता हूँ। और इस घर में आपको तीन गाड़ी, तीन से चार गाड़ियाँ आपकी पार्क हो पाएंगी। दो गाड़ियाँ आपकी हमारे फ्रंट एरिया में पार्क हो पाएंगी। हमने इस एरिया में बहुत बड़ा सा एक रैंप एरिया बना दिया है, जिसमें आपकी दो गाड़ियाँ बाहर आराम से पार्क हो पाएंगी। इसके साथ ही दोस्तों आप देख पाएंगे कि पीछे की जो बाउंड्री वॉल है, इसमें भी हमने सारा टाइल वर्क किया है, पूरी तरह से इसको टाइल्स के साथ कवर किया है। ऊपर की तरफ हमने आपके लिए आयरन की बहुत बड़ी सी रेलिंग लगा दी है। इसके साथ ही इस तरह से हमारे घर के मेन एंट्री के लिए गेट रहेगा आयरन का, जिसमें फंडरमैक्स की शीट का डिज़ाइन बनाया गया है। काफ़ी हैवी आयरन का गेट बनाया गया है। और अब हम चलते हैं अपने घर के अंदर और आप देख पाएंगे कि कितनी बड़ी और काफ़ी स्पेशियस हमारी पार्किंग स्पेस है। आपको दो गाड़ियों की पार्किंग हमारे इस घर के अंदर मिल पाएगी। हमारी मेन एंट्रेंस इस तरफ से है, तो इस तरफ की जो हमारी मेन पार्किंग है इसका साइज रहेगा लगभग साढ़े आठ फीट बाय साढ़े उन्नीस फीट। आप अपनी बड़ी से बड़ी कार यहाँ पे आसानी से लगा पाएंगे। और दूसरी पार्किंग हमारी ठीक सामने रहेगी। इस पार्किंग का साइज रहेगा लगभग साढ़े ग्यारह फीट बाय इक्कीस फीट और पूरे हमारे पार्किंग एरिया में ग्रेनाइट रहेगा। और आप देख पाएंगे कि इस तरफ की जितनी भी दीवारें हैं इनको हमने अच्छे से टाइल्स के साथ कवर किया है। इस तरफ आपके लिए हमने एक अलग कलर की टाइल्स लगाई हैं। एक बड़ी सी विंडो मिलेगी आपको वेंटिलेशन के लिए, फिक्स वाली भी और ओपन करने वाली भी। और इस हिस्से को हमने थोड़ा सा बाहर को निकाल कर बनाया है ताकि घर की जो फ्रंट एलिवेशन है इसको एक अच्छा डिज़ाइन मिल सके, एक अच्छी लुक मिल सके।
इसके साथ ही दोस्तों पार्किंग के एरिया के इस तरफ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि बाउंड्री वॉल की जो अंदर की तरफ है इसको भी हमने पूरी दीवार को टाइल्स के साथ कवर किया है। और इस तरफ दोस्तों एक टैप लगाकर दिया जाएगा ताकि आप अपने घर के फ्रंट वाले हिस्से में पानी का कुछ इस्तेमाल करना चाहें तो वो कर सकें। दोस्तों इस तरफ की भी सारी दीवार पे आप दीवारों पे आपको टाइल वर्क मिलेगा और इस तरफ की जो हमारी welcome wall है इस पर भी हमारा रहेगा टाइल वर्क। दोस्तों यहाँ से हमारे घर की शुरुआत होती है, तो आप देख पाएंगे कि यहाँ से हमारे इस घर के लिए एंट्री पे हमने एक प्लेटफॉर्म बनाया है ग्रेनाइट के साथ ही। इसको भी हमने पार्किंग स्पेस से थोड़ा सा उठाकर बनाया है। Full double storey house है तो सीढ़ियाँ जो है घर से बाहर घर के बाहर से आपको परमानेंट वाली ग्राउंड फ्लोर से टॉप फ्लोर तक मिलेंगी और सभी सीढ़ियों पे हमारा रहेगा ग्रेनाइट और स्टेनलेस स्टील की रेलिंग। दोस्तों इस तरफ आप देख पाएंगे कि हमने आपके लिए एक बढ़िया लकड़ी का इस्तेमाल करते हुए, टीक का इस्तेमाल करते हुए वुडन फ्रेम बनाया है। हमारे जो जाली वाला डोर है इसमें हमारी डबल जाली रहेगी, आयरन की जाली और एल्युमिनियम की जाली, एक डिजाइनर गिलास रहेगा और बिल्कुल फ्रंट हमारा मॉडर्न डिज़ाइन के साथ किया गया है। और टीक का ही हमारा मशीन की तरह मशीन से तैयार करवाया हुआ हमारा मेन एंट्री डोर है। वुडन चौगाट्स रहेंगी दोस्तों कपूर साल की हमारे इस पूरे के पूरे घर में। और जो हमारी मेन एंट्री की चौगाट है ये ग्यारह इंच वाइड है और काफ़ी हैवी वुड यूज़ की गई है। बहुत ही बढ़िया कंस्ट्रक्शन क्वालिटी में आपको हमारा आज का घर मिलने वाला है। दोस्तों घर के अंदर आते ही सबसे पहले आपको इस तरफ एक हमारा लिविंग एरिया मिलेगा, जिसके सामने की तरफ हमारा रहेगा ड्राइंग रूम। दोस्तों लगभग साढ़े दस फीट बाय पंद्रह फीट के साइज का हमारा ड्राइंग रूम है, बिल्कुल सेपरेट हमारा ड्राइंग रूम है और जिसमें आप देख पाएंगे कि हमने फॉल सीलिंग में अच्छा डिजाइन बनाया है एल ई डी लाइट्स के साथ। और इस ड्राइंग रूम में इस तरफ आपको बड़ी सी विंडो मिलेगी वेंटिलेशन के लिए, फिक्स वाली भी विंडो है, ओपन करने वाली विंडो भी है ताकि सनलाइट और नेचुरल एयर की क्रॉसिंग अच्छे से बनी रहे। और आयरन की बहुत हैवी ग्रिल लगाई है हमने आपके लिए। दोस्तों स्प्लिट ए सी का प्रोविजन आपको उस तरफ नजर आ जाएगा हमारे इस ड्राइंग रूम में। तो ये हमारा ड्राइंग रूम बिल्कुल सेपरेट, ताकि आप अपने सोफे की सेटिंग अच्छे से कर पाएँ। सेंटर टेबल लगाने के बाद कॉर्नर्स पे आपकी जगह जो बचेगी वहाँ पे आप अपना डेकोरेशन की कुछ और चीज़ें रख सकते हैं, फ्लावर पॉट्स वगैरह रख सकते हैं। तो बिल्कुल सेपरेट आपका ड्राइंग रूम है, अलग रहेगा। और ये रहेगा हमारा living area and dining area. इसका साइज है दोस्तों साढ़े तेरह फीट बाय पंद्रह फीट। फ्लोरिंग में दोस्तों डबल चार्ज वेट्रीफाइड टाइल्स का इस्तेमाल किया गया है और इस हमारे लिविंग एरिया या डाइनिंग एरिया की बात करेंगे तो इसकी इस तरफ की दीवार पे हमने आपके लिए स्प्लिट एसी का प्रोविजन किया है। False ceiling L E D lights के साथ मिलेगी आपको। और इस तरफ आपको एक वुडवर्क मिलेगा जिसमें आप देख पाएंगे कि काफ़ी अच्छी खासी स्टोरेज है, जिसमें आप अपना लग्जरी क्रॉकरी आइटम्स रख सकते हैं, उसको डिस्प्ले कर सकते हैं। और इसके साथ ही नीचे की तरफ भी बहुत ही अच्छी खासी स्टोरेज आपको मिलेगी। दोस्तों ठीक सामने हमारी रहेगी किचन, फुली मॉडुलर और काफ़ी बड़े से साइज़ की, लगभग आठ फीट बाय साढ़े बारह फीट हमारी इस किचन का साइज़ है और पूरी तरह से मॉडुलर है। इसकी स्टोरेज को हमने पहले से ओपन कर दिया है ताकि आप इन, इसकी स्टोरेज कैपेसिटी को अच्छे से देख पाएँ। और पूरी तरह से मॉडर्न और मॉडुलर हमारी किचन है। इस किचन में हमने आपके लिए चिमनी भी लगा दी है और इसके साथ ही एग्जॉस्ट फैन भी लगा दिया है। और दोस्तों एक खूबसूरत कलर कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल किया गया है हमारी इस किचन में। आप देख पाएंगे कि ये जो हमारा लाइट कलर है ये मेटेलिक शेड में है और नीचे की तरफ कंक्रीट की स्लैब बनाई गई है जिसके ऊपर जेट ब्लैक कलर का ग्लोसी ग्रेनाइट रहेगा। गैस सिलेंडर के लिए हमने पाइप की फिटिंग कर दी है ताकि सिलेंडर आपका घर से बाहर रखा जा सके। कुकिंग एरिया इस तरफ रहेगा, चिमनी हमने आपके लिए लगा दी है। इस तरफ आपका दोस्तों रहेगा वॉशिंग एरिया जिसमें ब्रांडेड मिक्सर टैब है जैगवार कंपनी के। और इस तरफ दोस्तों आपको आर ओ का प्रोविजन भी नजर आ जाएगा। पीछे की तरफ विंडो है वेंटिलेशन के लिए, फिक्स वाली भी और ओपन करने वाली भी। ऊपर आपके लिए हमने एग्जॉस्ट फैन भी लगा दिया है और आर ओ सॉरी गीजर का प्रोविजन जो है वो आपको उस तरफ नजर आ जाएगा। दोस्तों फ्रिज के लिए हमने स्पेस इस तरफ रखी है ताकि आप अपना बड़ा फ्रिज आसानी से रख सकें, तो अच्छी खासी स्पेस दी गई है। तो ये हमारी किचन थी। दोस्तों बेडरूम्स की ओर बढ़ते हैं। ग्राउंड फ्लोर पे हमारे तीन बेडरूम है। एक बेडरूम हमारा फ्रंट साइड पे रहेगा। इसके लिए कॉमन वाला वॉशरूम और एक हैंड वॉश करने के लिए हमने आप देख सकेंगे वैनिटी के साथ वॉश बेसिन बाहर की तरफ लगा दिया है। और एक बाथरूम आपको हमारे इस कॉमन एरिया में मिलेगा। इस बाथरूम का साइज है लगभग पाँच फीट बाई आठ फीट। और दोस्तों प्रॉपर ब्रांडेड सैनिटरी की फिटिंग है, जैगवार कंपनी के हमारे मिक्सर टैप्स हैं सभी के सभी। टाइल्स दोस्तों डोर लेवल की हाइट तक आपको टाइल्स मिल जाएंगी और बिल्कुल मॉडर्न डिजाइन के साथ आप देख सकेंगे कि हमारी सारी की सारी सैनिटरी की और बाथरूम की फिटिंग रहेगी। दोस्तों ये बाथरूम हमारा कॉमन एरिया में था, इसलिए हमने आपको ये बाथरूम पहले दिखाया। अब चलते हैं बेडरूम की ओर। पहला बेडरूम हमारा फ्रंट साइड पे रहेगा। इस तरफ उसको हमें जाने के लिए दरवाज़ा मिलेगा।
दोस्तों लगभग नौ फीट बाय तेरह फीट हमारे इस बेडरूम का साइज़ है। तो एक छोटा बेडरूम दिया गया है फ्रंट साइड पे ताकि इसको एक स्टडी रूम की तरह इस्तेमाल किया जा सके, गेस्ट रूम की तरह इस्तेमाल किया जा सके। लेकिन इसमें आप देख पाएंगे कि कपबोर्ड्स हमारे बिल्कुल सीलिंग की हाइट तक है, अच्छी खासी स्टोरेज के साथ। और यहाँ पे आपको नजर आएगा कि हमारा जो यहाँ पे वुडवर्क है ये मेटेलिक शेड में है। अंदर की तरफ दोस्तों ऑफ वाइट सनमाइका रहेगा प्लेन वाला, और बाहर की तरफ मेटेलिक सनमाइका है। डबल चार्ज वेट्रीफाइड टाइल्स हैं फ्लोरिंग में इस बेडरूम में भी, और एक बड़ी विंडो आपको मिलेगी वेंटिलेशन के लिए, फिक्स वाली भी और ओपन करने वाली भी। स्प्लिट ए सी का प्रोविजन दोस्तों इस बेडरूम के लिए हमने उस तरफ कर दिया है। और फॉल सीलिंग में एल ई डी लाइट्स के साथ अच्छा डिज़ाइन आपको मिलेगा। तो दोस्तों ये हमारा फ्रंट वाला बेडरूम। चलते हैं मास्टर बेडरूम की ओर। ग्राउंड फ्लोर पे दो बेडरूम आपको पीछे की तरफ मिलेंगे और मेरे ख्याल से दोनों बेडरूम ही हमारे मास्टर बेडरूम रहेंगे, क्योंकि दोनों बेडरूम्स का जो साइज़ है काफ़ी एक ही जैसा साइज़ है, काफ़ी स्पेशियस, और दोनों में ही आपको ड्रेसिंग एरिया हमारा सेपरेट मिलेगा। दोस्तों लगभग ग्यारह फीट बाय साढ़े ग्यारह फीट बाय सत्रह फीट के साइज़ का हमारा ये मास्टर बेडरूम है। एक अच्छा डिज़ाइन आपको फॉल सीलिंग में एल ई डी लाइट्स के साथ मिलेगा। और इस तरफ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि स्लाइडिंग डोर वाले कपबोर्ड्स हैं, बिल्कुल सीलिंग की हाइट तक, काफ़ी अच्छी खासी स्टोरेज कैपेसिटी के साथ। और अंदर की तरफ भी आपको दोस्तों काफ़ी अच्छी स्टोरेज के साथ आपको यहाँ पे ऑफ वाइट सनमाइका मिलेगा, प्लेन वाला, बिल्कुल सीलिंग की हाइट तक है और फुल साइज कपबोर्ड्स है। और इसी कलर कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल करते हुए हमने टी वी पैनल आपके लिए इस तरह बना दिया है। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको कहा था कि इस बेडरूम, ये भी हमारा मास्टर बेडरूम है, तो ड्रेसिंग एरिया हमारा बिल्कुल सेपरेट रहेगा। स्प्लिट ए सी का प्रोविजन दोस्तों आप, आपके लिए हमने इस बेडरूम के लिए उस तरफ कर दिया है। और ये हमारा रहेगा ड्रेसिंग एरिया। ड्रेसिंग एरिया में इस तरफ आपके लिए हमने लुकिंग मिरर लगा के ड्रेसिंग टेबल बना दिया है विद स्टोरेज कैपेसिटी। और एक एक्स्ट्रा कपबोर्ड भी आपको इस ड्रेसिंग टेबल के साथ एडजॉइनिंग मिल जाएगा। इस तरफ दोस्तों हमें मिलेगा बाथरूम अटैच इस बेडरूम के साथ, जिसका साइज है लगभग साढ़े पाँच फीट बाय साढ़े सात फीट। और दो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि टाइल्स हमारी अप्रॉक्सीमेटली सेवन फीट की हाइट तक है, सात फीट की हाइट तक है। और बिल्कुल मॉडर्न डिजाइन की आपको सैनिटरी की और बाथरूम की फिटिंग मिलेगी। ग्लोसी टाइल्स है हमारी वॉल्स पे, जैगवार ब्रांड की दोस्तों हमारे मिक्सर टैप है, सैनिटरी की फिटिंग ब्रांडेड है।
और इस तरफ आपको विंडो नजर आ जाएगी वेंटिलेशन के लिए, फिक्स वाली भी और ओपन करने वाली भी। एग्जॉस्ट फैन लगाने का प्रोविजन दोस्तों अलग से किया गया है। तो दोस्तों ये था हमारा मास्टर बेडरूम। इस बेडरूम के साथ आपको एक इस फिक्स वाली विंडो इस तरह मिल जाएगी और रियर वॉशिंग एरिया में जाने के लिए एक दरवाज़ा आपको इस बेडरूम से मिलेगा, एक दरवाज़ा आपको दूसरे बेडरूम से मिलेगा। हम चलते हैं दूसरे बेडरूम के, वहां से हम अपने रियर वॉशिंग एरिया को देख पाएंगे और अच्छे से। दोस्तों इस तरह रहेगा हमारे दूसरे बेडरूम के लिए दरवाज़ा और सेम मास्टर बेडरूम के जैसे ही ग्यारह फीट बाय सत्रह फीट के साइज का हमारा ये बेडरूम है। तो ये भी हमारा एक तरह से मास्टर बेडरूम है। इसमें भी आपको स्लाइडिंग डोर के साथ कपबोर्ड मिलेंगे बिल्कुल सीलिंग की हाइट तक और काफ़ी अच्छी खासी स्टोरेज के साथ। दोस्तों फुल साइज कपबोर्ड्स हैं, स्टोरेज की आपको कोई कमी कमी महसूस नहीं होगी। दोस्तों बिल्कुल बड़े साइज के हमारे कपबोर्ड्स हैं और इन्हीं कपबोर्ड्स के जो कलर को इस्तेमाल करके हमने आपके लिए टीवी पैनल इस तरह बना दिया है स्टोरेज के साथ। Open storage and covered storage दोनों तरह की स्टोरेज है। इस बेडरूम में पीछे की तरफ दोस्तों आपको वेंटिलेशन सॉरी स्प्लिट ए सी का प्रोविजन मिल जाएगा और एक बड़ी विंडो मिलेगी वेंटिलेशन के लिए। और आप देख पाएंगे कि बड़ी सी विंडो फिक्स वाली और एक ओपन करने वाली, ताकि सनलाइट और एयर की क्रॉसिंग प्रॉपरली आपके घर में अच्छे से बनी रहे। दोस्तों ये भी हमारा मास्टर बेडरूम है। तो इस बेडरूम में हमने आपके लिए ड्रेसिंग टेबल जो है वो इस तरह बना दिया है लुकिंग मिरर के साथ, और एक एक्स्ट्रा कपबोर्ड जो है वो आपको इस ड्रेसिंग टेबल के साथ एडजॉइनिंग करके इस तरह मिल जाएगी। और इस तरफ आपको ड्रेसिंग टेबल जो है वो मिल जाएगा। लुकिंग मिरर दोस्तों लगा दिया है, स्टोरेज के साथ है, अंदर की तरफ भी स्टोरेज है और नीचे की तरफ भी स्टोरेज है। दोस्तों इस बेडरूम के साथ बाथरूम हमारा इस तरफ रहेगा अटैच। लगभग साढ़े पाँच फीट बाय नौ फीट के साइज का हमारा बाथरूम है। तो ये भी काफ़ी स्पेशियस बाथरूम है। तो हमारे दो मास्टर बेडरूम हैं ग्राउंड फ्लोर पे। दोस्तों ग्लोसी टाइल्स रहेंगी वॉल्स पे और बिल्कुल मॉडर्न डिज़ाइन की सैनिटरी की फिटिंग ब्रांडेड रहेगी हमारे इस बाथरूम में भी। वेंटिलेशन के लिए दोस्तों विंडो आपको फिक्स वाली ओपन करने वाली दोनों तरह की मिल जाएगी। एग्जॉस्ट का प्रोविजन अलग से मिल जाएगा और एक स्टोरेज आपको अलग से भी मिलेगी। तो दोस्तों ये थी हमारे इस घर की ग्राउंड फ्लोर की अकोमोडेशन।
और इसके साथ ही दोस्तों रियर वॉशिंग एरिया में चलते हैं। बहुत बड़ा सा रियर वॉशिंग एरिया है, अंदाजन बारह फीट बाय तेईस फीट इस रियर वॉशिंग एरिया का साइज़ है। तो जैसा चंडीगढ़ में आपको देखने के लिए मिलता होगा कि एक बड़ा सा हमें पीछे बरामदा मिल जाता है, वेंटिलेशन के लिए अच्छी स्पेस मिल जाती है, वॉशिंग एरिया काफ़ी स्पेशियस मिल जाता है, तो यही आपको इस घर में मिलने वाला है। दोस्तों इस तरफ हमने आपके लिए अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज बनाई है और लगभग पाँच हज़ार लीटर की कैपेसिटी है इस अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज की। मोटर का प्रोविजन दोस्तों इस तरफ किया गया है, जिसके साथ आप देख पाएंगे कि हमने मोटर आपके लिए पहले से ही लगा दी है। इसको कवर भी कर दिया है ताकि बारिश आए तो उससे भी इसको कोई नुकसान ना हो और प्रॉपरली आप इस एरिया में वॉशिंग मशीन अच्छे से इस्तेमाल कर पाएँ। दो टैप्स आपके लिए हमने इस तरफ लगा दिए हैं। पावर पॉइंट दोस्तों इस तरफ बिल्कुल नज़दीक आपके लिए हमने कर दिया है। और दोस्तों आप देख पाएंगे कि हमें दोनों बेडरूम से रियर वॉशिंग एरिया में आने के लिए रास्ता मिलेगा और बहुत ही अच्छी स्पेस आपको वेंटिलेशन के लिए हमारे रियर वॉशिंग एरिया में मिलेगी। तो दोस्तों ये थी हमारे इस घर की ग्राउंड फ्लोर की अकोमोडेशन और रियर वॉशिंग एरिया। अब हम चलते हैं पहली मंजिल पे। पहली मंजिल पे भी हमें सेम पहली मंजिल पे भी हमें सेम इतनी ही अकोमोडेशन मिलने वाली है, कोई डिफरेंस नहीं है। Full double storey house है, six B H K house है। बाहर से स्टीरियन स्टेयर्स आएंगी हमारे ग्राउंड फ्लोर से टॉप फ्लोर तक, तो यहाँ से हमें सीढ़ियाँ मिलेगी फर्स्ट फ्लोर पे जाने के लिए। दोस्तों आप देख पाएंगे कि पहली मंजिल पे जाने के लिए हमें स्टेयर जो मिल रही हैं इन पे हमारा रहेगा ग्रेनाइट स्टेनलेस स्टील की रेलिंग के साथ। और पहली मंजिल पे आपको फ्रंट साइड पे लगभग पूरे ही घर के साइज़ की बड़ी सी बालकोनी मिलेगी, जिसपे फ्रंट साइड पे आप देख पाएंगे कि आयरन की हमने रेलिंग लगाई है ग्लास के साथ, डिज़ाइनर ग्लास के साथ। और इस तरफ का एरिया जो है आप इसमें भी टाइल वर्क देख पाएंगे। और एक बड़ी सी विंडो मिलेगी आपको, फिक्स वाली भी और ओपन करने वाली भी। और लगभग हमारे इस घर की सारी ही फ्रंट एलिवेशन को हमने टाइल्स के साथ कवर किया है। इस तरफ भी रहेगा दोस्तों हमारा टाइल वर्क। दोस्तों यहीं से ही आपको स्टेयर्स पहली मंजिल पे टॉप फ्लोर तक जाने के लिए भी बाहर से ही मिल जाएंगी। और ये रहेगा दोस्तों हमारी पहली मंजिल का मेन एंट्री डोर। यहाँ पे भी आप देख पाएंगे जो हमारा जाली वाला डोर है, मैश डोर है, इसमें भी डबल जाली, एल्युमिनियम की जाली और आयरन की जाली और एक डिजाइनर ग्लास मिलेगा आपको। और टीक के हमारे डोर्स हैं एंड विंडोज हैं और टीक का ही हमारा मेन एंट्री डोर है एक अच्छे डिजाइन के साथ। इसको हमने मशीन पे रेडी करवाया है दोस्तों। और वुडन चौगाट आपको हमारे घर में सभी डोर्स एंड विंडोज पे मिलेंगी।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बिल्कुल वीडियो की शुरुआत में कहा था कि हमारा बिल्कुल दो मंजिला बना हुआ घर है, तो पहली मंजिल पे भी आपको सेम उतना ही पोर्शन और उतनी ही कवरेज मिलेगी जितना कि आपको ग्राउंड फ्लोर पे मिला था। फ्रंट साइड पे हमारा रहेगा ड्राइंग रूम पहली मंजिल पे, लगभग साढ़े दस फीट बाय पंद्रह फीट के साइज़ का। और इसमें भी पहली मंजिल पे भी आपको सारा ही काम ग्राउंड फ्लोर के जैसे ही मिलेगा, कोई कमी नहीं रखी गई। लगभग साढ़े दस फीट बाय पंद्रह फीट का साइज़ का हमारा ड्राइंग रूम है और फ्रंट पे विंडो है बड़ी सी फिक्स वाली भी एंड ओपन करने वाली भी। आप देख पाएंगे आयरन की हैवी ग्रिल लगाई गई है। स्प्लिट ए सी का प्रोविजन दोस्तों इस ड्राइंग रूम के लिए हमने इस तरफ कर दिया है। फॉल सीलिंग में एक अच्छा डिज़ाइन मिलेगा एल ई डी लाइट्स के साथ। और dining area and living area जिसको आप कह सकते हैं वो हमारा इस तरफ रहेगा। काफ़ी बड़े से साइज़ का, लगभग साढ़े तेरह फीट बाय पंद्रह फीट का साइज़ है इस हमारे लिविंग एरिया में। और उसमें भी आपको ऊपर की तरफ स्प्लिट ए सी का प्रोविजन जो है वो नज़र आ जाएगा। एल ई डी लाइट्स के साथ हमारा एक अच्छे डिज़ाइन के साथ फॉल सीलिंग का डिज़ाइन है, जिसमें आप देख पाएंगे कि शैंडलियर लगाने के लिए स्पेस अलग से है, फैन लगाने के लिए, पंखा लगाने के लिए स्पेस अलग से है। और ग्राउंड फ्लोर के जैसे ही इस तरफ आपको वुडन कैबिनेट मिलेगी जिसमें आप अपने लग्जरी आइटम्स को और क्रॉकरी आइटम्स को डिस्प्ले कर सकेंगे। और इस तरफ आपको सेम ग्राउंड फ्लोर के जैसे ही बड़े से साइज़ की किचन मिलेगी, लगभग आठ फीट बाय साढ़े बारह फीट के साइज़ की। और सेम हमारी स्टोरेज रहेगी ग्राउंड फ्लोर के जैसे ही, किचन जैसी थी वैसे ही। इसकी स्टोरेज को भी हमने पहले से ओपन कर दिया है और बिल्कुल मॉडुलर और मॉडुलर मॉडर्न डिज़ाइन में हमारी पूरी की पूरी किचन है। इस किचन में भी आप देख पाएंगे कि हमने मेटालिक कलर का इस्तेमाल किया है। और इस किचन में भी हम आपके लिए हमने आपके लिए चिमनी लगा दी है पहले से ही। इस तरफ आपको नज़र आ जाएंगी। इस तरफ दोस्तों रहेगा हमारा कुकिंग एरिया और गैस सिलेंडर के लिए पाइप की फिटिंग कर दी गई है ताकि सिलेंडर आपका घर से बाहर ग्राउंड फ्लोर पे रखा जा सके। और इस तरफ रहेगा हमारा दोस्तों वॉशिंग एरिया, जिसमें आप देख पाएंगे कि ब्रांडेड मिक्सर टैप रहेंगे, ऊपर की तरफ विंडो रहेगी वेंटिलेशन के लिए। इसके साथ ही एग्जॉस्ट फैन भी हमने आपके लिए लगा दिया है। आर ओ का प्रोविजन दोस्तों इस तरफ किया गया है। ऊपर की तरफ दोस्तों रहेगा गीजर का प्रोविजन और इस तरफ दोस्तों रहेगा आपके लिए फ्रिज का प्रोविजन, ताकि आप अपना बड़ा सा फ्रिज भी यहाँ पे रख पाएँ आसानी से। और अब चलते हैं अकोमोडेशंस को देखने के लिए। तो जैसा कि हमने ग्राउंड फ्लोर पे देखा था कि हमें एक कॉमन एरिया में बाथरूम और एक हैंड वॉश करने के लिए वैनिटी सब वॉश वॉश बेसिन मिल रहा था, वैसा ही हमें पहली मंजिल पे भी मिल रहा है। दोस्तों एक हमें बेडरूम फ्रंट साइड पे कॉमन एरिया में मिलेगा, लगभग पाँच फीट बाय आठ फीट के साइज़ का। ग्लोसी टाइल्स रहेंगी दोस्तों वॉल्स पे, फ्लोरिंग में रहेगी हमारी एंटी स्किड टाइल्स और ब्रांडेड सैनिटरी की फिटिंग बिल्कुल मॉडर्न डिजाइन वाली।
जैगवार ब्रांड की दोस्तों हमारी सैनिटरी की फिटिंग रहेगी, ब्रांडेड हमारी बाथरूम की फिटिंग है। एक स्टोरेज के लिए हमने छोटा सा कैबिनेट बॉक्स आपके लिए इस तरह बना दिया है। दोस्तों चलते हैं बेडरूम्स की ओर। तो ग्राउंड फ्लोर के जैसे ही सबसे पहले आपको एक बेडरूम हमारा फ्रंट साइड पे मिलेगा, लगभग नौ फीट बाय तेरह फीट के साइज़ का, और कंप्लीट डिज़ाइन आपको फॉल सीलिंग में एल ई डी लाइट्स के साथ मिलेंगे और बिल्कुल सीलिंग के हाइट तक आपको कपबोर्ड्स मिलेंगे विद फुल स्टोरेज। दोस्तों इस बेडरूम के साथ आपको फ्रंट साइड पे विंडो मिल जाएगी, बड़ी सी फिक्स वाली भी और ओपन करने वाली भी, और स्प्लिट ए सी का प्रोविजन दोस्तों इस तरफ किया गया है। तो कंप्लीट हमारा वर्क ग्राउंड फ्लोर के जैसे ही फर्स्ट फ्लोर पे मिलेगा। दोस्तों अब चलते हैं मास्टर बेडरूम्स की ओर। अब देख पाएंगे कि इस तरफ आपको हमारे फर्स्ट फ्लोर पे भी दो बेडरूम्स के लिए दरवाजे नजर आ जाएंगे। पहला बेडरूम हमारा इस तरफ रहेगा, लगभग ग्यारह फीट बाय सत्रह फीट के साइज़ का हमारा ये बेडरूम है और बिल्कुल सीलिंग की हाइट तक स्लाइडिंग डोर के साथ कपबोर्ड्स हमें इस बेडरूम में भी मिलेंगे। दोस्तों आप देख पाएंगे कि पूरी हमें स्टोरेज कैपेसिटी मिल रही है। बिल्कुल सीलिंग की हाइट तक हमारे कपबोर्ड जो है वो बिल्कुल फुल साइज में रहेंगे। और एक इस तरफ टी वी पैनल दोस्तों आपके लिए बना दिया है सेम कलर कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल करते हुए। दोस्तों इस बेडरूम के साथ आपको इस तरफ फिक्स वाली एक विंडो मिल जाएगी वेंटिलेशन के लिए, ताकि सनलाइट आपके इस बेडरूम में आ सके। और यहाँ से हमें रियर वॉशिंग एरिया में जाने के लिए दरवाज़ा भी मिल जाएगा। हम दूसरे बेडरूम में चलेंगे, वहाँ पे भी हमें दरवाज़ा मिल जाएगा। तो रियर वॉशिंग एरिया या जो हमें पीछे की तरफ बालकनी मिल रही है उस तरफ हम उस बेडरूम की तरफ से चलते हैं। दोस्तों इस बेडरूम में स्प्लिट ए सी का प्रोविजन आपको इस तरह नजर आ जाएगा। और क्योंकि ये भी हमारा मास्टर बेडरूम है तो इसका ड्रेसिंग एरिया बिल्कुल सेपरेट आपको इस तरफ अलग से मिल जाएगा, जिसमें आप देख पाएंगे कि ड्रेसिंग टेबल आपके लिए हमने तैयार कर दिया है with storage capacity. Looking mirror लगा के आपके लिए हमने ड्रेसिंग टेबल जो है वो तैयार कर दिया है। एक एक्स्ट्रा स्टोरेज के लिए आपको एक छोटी सी अलमारी इस तरफ मिल जाएगी और यहाँ से आपको इस बेडरूम के साथ जो बाथरूम अटैच है वो भी मिल जाएगा। दोस्तों लगभग साढ़े पाँच फीट बाय साढ़े सात फीट के साइज़ का बाथरूम है। वॉल्स पे हमारी रहेंगी ग्लोसी टाइल्स, फ्लोरिंग में एंटी स्किड टाइल्स रहेंगी। और आप देख पाएंगे कि इस बाथरूम में भी कंप्लीट हमें ग्राउंड फ्लोर के जैसे ही सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, ब्रांडेड और हमारी मॉडर्न डिज़ाइन की सैनिटरी की और बाथरूम की फिटिंग रहेगी। इस तरफ आपको विंडो मिल जाएगी वेंटिलेशन के लिए और इस तरफ आप देख पाएंगे कि हमारी जैगवार ब्रांड की सैनिटरी की फिटिंग बिल्कुल मॉडर्न डिज़ाइन के साथ रहेगी इस बाथरूम के साथ भी। दोस्तों ये हमारा फर्स्ट फ्लोर पे पहला मास्टर बेडरूम था। दूसरा बेडरूम वो भी हमारा मास्टर बेडरूम है, क्योंकि जो दूसरा बेडरूम है पीछे की तरफ, उसमें भी हमें ग्राउंड फ्लोर के जैसे ही सारा कुछ मिलने वाला है। सेम ग्यारह फीट बाय सत्रह फीट के साइज का बेडरूम है। फुल साइज कपबोर्ड्स है स्लाइडिंग डोर के साथ, पूरी स्टोरेज कैपेसिटी के साथ। दोस्तों इस बेडरूम के साथ इस तरफ आपको टीवी पैनल मिल जाएगा with storage, open and cupboard. और इस बेडरूम के साथ आपको इस तरफ विंडो भी मिल जाएगी, बड़ी सी विंडो फिक्स वाली भी और एक ओपन करने वाली भी। और इस तरफ आपको स्प्लिट ए सी का जो है प्रोविजन मिल जाएगा। दोस्तों क्योंकि ये भी हमारा मास्टर बेडरूम है तो इस बेडरूम में हमारा ड्रेसिंग एरिया इस तरफ सेपरेट रहेगा। इस तरफ आपके लिए हमने ड्रेसिंग टेबल बना दिया है लुकिंग मिरर के साथ, स्टोरेज के साथ, और एक अलमारी जो है आपके लिए हमने एक्स्ट्रा बनाई है इस तरफ, ताकि आपको स्टोरेज की कोई कमी महसूस ना हो। दोस्तों इस तरफ रहेगा हमारा dressing table with looking mirror and storage capacity. और इस बेडरूम में बाथरूम हमें इस तरह मिलेगा अटैच, लगभग साढ़े पाँच फीट बाय नौ फीट के साइज का हमारा बाथरूम अटैच रहेगा, जिसमें वॉल्स पे हमारी रहेगी glossy tiles, anti skid tiles रहेगी हमारी फ्लोरिंग में। दोस्तों बिल्कुल मॉडर्न डिज़ाइन में हमारी बाथरूम और सैनिटरी फिटिंग है जैगुआर ब्रांड की। इस तरफ आपको वेंटिलेशन के लिए स्पेस मिल जाएगी और एग्जॉस्ट फैन हमने आपके लिए पहले से लगा दिया है। और एक छोटा सा स्टोरेज के लिए कैबिनेट इस तरफ रहेगा। दोस्तों ये हमारे फर्स्ट फ्लोर की अकोमोडेशन, और यहाँ से हमें एक दरवाज़ा मिलेगा जहाँ से हम रियर बालकोनी में जा सकेंगे। पीछे की तरफ हमें का, काफ़ी बड़ी सी बालकोनी मिलेगी। आप देख पाएंगे कि लगभग हमारे पूरे घर की ही साइज़ की बालकोनी है पीछे वाली, और एक हैवी रेलिंग का इस्तेमाल किया गया है और वेंटिलेशन के लिए बहुत अच्छी स्पेस मिलेगी। दोस्तों दोस्तों ये थी हमारे इस घर की अकोमोडेशन। ग्राउंड फ्लोर की अकोमोडेशन को हमने अच्छे से देख लिया, पहली मंजिल की अकोमोडेशन को हमने अच्छे से देख लिया। क्योंकि हमारा फुल डबल स्टोरी बना हुआ घर है तो स्टेयर्स हमें ग्राउंड फ्लोर से टॉप फ्लोर तक परमानेंट वाली घर के बाहर से मिलेंगी। दोस्तों एक बार मैं आपको छत भी दिखा देता हूं, और यहां से हमें स्टेयर्स मिलेंगी टॉप फ्लोर पे जाने के लिए। इस तरफ एक विंडो बना दी गई है दोस्तों, और यहां से हमें दरवाज़ा मिलेगा छत पे आने के लिए। हमारा फुल डबल स्टोरी पूरा दो मंजिला बना हुआ ढाई सौ गज का घर है, तो बहुत बड़ी सी छत, आपको बहुत बड़ा सा रूफ एरिया मिलेगा हमारे इस घर में।
इसके साथ ही दोस्तों आप देख पाएंगे कि आपको आर सी सी के पिलर्स के लिए सरिये नज़र आ जाएंगे, ताकि अगर आप ऊपर की मंजिल बनाना चाहते हैं तो यहीं से आपकी कंस्ट्रक्शन के लिए प्रोविज़न जो है वो पहले से ही मिल जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको ये भी दिखा दूं कि हमने दोनों फ्लोर्स के लिए दो वाटर टैंक अलग अलग लगाए हैं और पिलर्स काफ़ी अच्छे खासे आपको पिलर जो है वो नज़र आ जाएंगे। तो पूरी स्ट्रेंथ रहेगी हमारे इस घर में। पूरा दो मंजिल बना हुआ है, तीसरी मंजिल की प्रोविज़न है, New Sunny enclave में है, ढाई सौ गज का है, दस मरले का, six B H K house है। जलवायु टावर आपको मेरे पीछे नज़र आ जाएंगे। हमारा घर इस जलवायु टावर के नज़दीकी वाली लोकेशन में है। आप में से ज़्यादातर लोग हमारे इस एरिया को पहचानते होंगे तो आपको पता होगा कि जलवायु टावर जो है वो बिल्कुल न्यू सनी में है। तो ये था आज का दोस्तों हमारा घर ढाई सौ गज का six B H K full double storey house, जिसमें स्टेयर्स आपकी ग्राउंड फ्लोर से टॉप फ्लोर तक परमानेंट वाली रहेंगी, ताकि आप तीसरी मंजिल बनाना चाहें तो आपको कोई किसी भी दिक्कत या परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों उम्मीद है ये घर और ये वीडियो को पसंद आई होगी। एक और बेहतरीन घर की वीडियो के साथ मैं आपसे जल्दी मिलूंगा। इस वादे के साथ इस वक्त इजाज़त लेता हूँ मैं आपका दोस्त राकेश। धन्यवाद दोस्तों।